नमस्कार, live cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak का एक और नया फरमान जारी हो गया है। आपको बता दें कि जब से इन्होंने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव का पदभार संभाला है, तब से एक के बाद एक फरमान जारी कर ही रहे हैं और नया फरमान जो है वो विश्वविद्यालय में पढ़ रहे छात्रों को लेकर है। जहां एक तरफ यह देखा जा रहा था कि सरकारी स्कूल से लगातार अगर तीन दिनों तक बच्चे गायब रहते हैं तो उनका नाम काट दिया जा रहा था, इसको लेकर आदेश जारी किए गए थे। तो वहीं अब जो यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे छात्र हैं उनका नाम भी काटा जाएगा। इसके बारे में नया आदेश जारी किया गया है और विश्वविद्यालय को ये आदेश दिया गया है कि बिना किसी कारण के या फिर बिना कारण दिए ही छात्र अगर तीन दिन तक लगातार यूनिवर्सिटी से, College से गायब रहते हैं तो उनका नाम काट दिया जाएगा। हालांकि पहले छात्रों से कारण पूछा जाएगा, अगर कारण सही तरीके से यानी कि संतोषजनक नहीं मिला तो फिर यह भी कहा गया है कि उन छात्रों का College से नाम काट दिया जाए। दरअसल शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने यह आदेश दिया है और आदेश विश्वविद्यालय को दिया गया है। बता दें कि सितंबर महीने से ही राज्य के स्कूलों में अनुपस्थित रहने वाले बच्चों का नाम काटा जा रहा है। इसी पर विश्वविद्यालय और कॉलेजों पर भी कार्रवाई करने को कहा गया है। विश्वविद्यालय को कहा गया है कि बिना वाजिब कारण के कोई विद्यार्थी लगातार तीन दिनों तक क्लास से अनुपस्थित रहना रहता है यानी कि नहीं आता है तो उसे नोटिस भेजकर पहले आप जवाब मांगे। अगर छात्र या छात्रा द्वारा किसी भी तरीके से जवाब जो दिया जा रहा है वो संतोषजनक नहीं है तो आप उसका नाम काट दें, साथ ही उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो भी रद्द करने की कार्रवाई करें। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के आदेश पर उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर रेखा कुमारी की ओर से राज्य के सभी यूनिवर्सिटी के कुल सचिवों को पत्र भेजा गया था और पत्र में यह साफ तौर से स्पष्ट भी किया गया है कि किसी विद्यार्थी की क्लास में अगर उपस्थिति पचहत्तर प्रतिशत से कम रहती है तो उसे परीक्षा में प्रवेश भी नहीं करने दिया जाएगा। और वहीं विश्वविद्यालय के परीक्षा के जो नियंत्रक कुल सचिव है उनसे भी यह कहा गया है कि इस संबंध में आप भी ध्यान रखें कि करीब जो यूनिवर्सिटी है, जो College में बच्चे पढ़ रहे हैं, उनकी अटेंडेंसी 75 परसेंट जो है वो होनी ही चाहिए, तभी वो एग्जाम दे पाएंगे। तो देखिए, इन नियमों के बारे में आप जानते होंगे कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने इन तमाम नियमों को स्कूल के बारे में कहा था। जो सरकारी स्कूलों में बच्चे आते हैं, पढ़ते हैं, अगर उनकी सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस नहीं होती तो उन्हें एग्जाम नहीं देने दिया जाए। और वहीं यह भी कहा गया था कि स्कूल में बच्चे अगर तीन दिन तक लगातार नहीं आते हैं तो उनका नाम काट दिया जाए। तो देखिए, अब यही फैसला शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी ले लिया है, कॉलेज के लिए भी ले लिया है कि जो छात्र तीन दिन तक कॉलेज बिना किसी कारण दिए ही गायब रहते हैं तो अब उनका नाम भी काट दिया जाएगा। इसके बारे में शिक्षा विभाग की तरफ से यूनिवर्सिटीज़ को आदेश दिया गया है और अब यूनिवर्सिटी को भी ये आदेश पालन करना ही होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।